मतुरा से आपको बड़ी खबर बता दे जहां डॉक्टर कफिल की नहीं हो सकेगी रिहाई तो बड़ी खबर आपको मतुरा से बता रहे हैं कफिल पर लगाया गया था रासुका जिला प्रशासन ने NSA के विरोध में भड़काव भाशन देने का आरोप तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जिला प्रशासन ने लगाया NSA का आरोप तो इसकी CA के विरोध में कफिल पे भड़काव भाशन के आरोप लगे थे जिसको लेकर ये बड़ी खबर सामने आ रही है कि डॉक्टर कफिल की रिहाई जो है वो नहीं हो सकेगी कफिल पर जिला प्रशासन ने लगाया था NSA का आरोप और बड़ी खबर आपको बता रहे है कि कफिल की रिहाई जो है वो नहीं हो सकेगी लगतर C.A. को लेकर जिस तरीके से पुरदेश पर में विरोध प्रदर्शन देखने को मिल रहा था उसमें से जॉक्टर काफिल ने भी एक विवादत टिपनी किया था जिसके वज़े से इने घेरा गया थो रैक्से में कफिल पर लगाया गया है रासुका अलिगर्ड मुसलिम यूनिवरस्टी में भड़काओ बयान देने की आरोप में गोरकपुर के जॉक्टर कफील खान के खिलाफ योगी सरकार ने बड़ी कारवाई की है उतर प्रदेश पुलिस और प्रशासर ने जॉक्टर कफील खान के खिलाफ रासुका यानी रास्ट की है शुक्रवार को जॉक्टर कफील खान जमानत पर रिया होने वाले ते लेकिन रासुका लगने से उनकी मुश्किले फिर से बढ़ गई है इसका मतलब साफ है कि उन्हें रिहाई मिलने की कोई भी उमीद नहीं है जॉक्टर कफील खान पर पिछले साल 12 दिसेंबर को इन्हें रिहाई मिलने की कोई भी उमीद नहीं दिखाई दे रही है यूपी एस्टीफ ने कफील को जन्वरी में मुंबई से गिरफतार किया था और इसको में जादा अपडेट के साथ हमारे समभादाता अलिगर्ड से प्रमोध हमारे साथ बने हुए है प्रमोध बड़ी कबर सामने आ रही है और जिस तरह से खबर सामने आ रहे उससे तो साफ यहीं लग रहा है कि डॉक्टर कफील की रिहाई पर कोई भी सुनवाई न बाद वो फिलाल जील में जैसे उन्हें परसों जमानत मिली यानि आज रहाई होनी थी उनकी आज या कल में रहाई होनी थी वावजूद इसके जैसे पुलिस को यह जानकारी हुए कि कपीज की रहाई होनी है ततकाल अलिकार एससपी नहीं पर एनेशे मलग गैंग गैनिस इसके की कारवाई करती है एनेशे की कारवाई के बाद निस्प मुखराइं कर दिखना यह लिए इस तरीक दो मैंने में कम से कम जमानत वने मिल पाई है कि इस तरीके से पुलिस नहीं की कारवाई किया इनकी जमानत कब तक कब मिल पाती है जी क्या लगता है प्रमूद कितना वक्त लग जाएगा वेल के बाद तमाम प्रीकेशन की जो जमानती होते है उनके लिए पुलिस वेरिफिकेशन करते है उस प्रीकिरिया में भी नाद दो से खेह दिने का वक्त लगता है और जैसे की प्लिस को यह जानकारी हुई कि उनकी रहाई हो गई जिससे इस जो नाद आगा दी जिसके कفील के वकीलों के तरब से उनके पॉक्ष चरफ कोई बयानबाजी ये कुछ बाते सामने आई यह क्या तहुतर हो धिया कोई अप्राजी लगा जो बढ़काव वासर दिये उसी को लेकर बारत अब वारत दिशंबर को वासर दिया था था 13 दिशंबर को मुकर्मावी दर्ज़ों गया था पुलिस जबी इसे लगातार इनकी गरब्दारी के प्रयाद कर रही थी वगर बावजूद नहीं गरब्दारी हो ऐसी अपने सक्रिय नजर आ रही है और ऐसे लोगों के खिलाब अलीगर पुलिस पूरी तरीके सक्रिया और बेल होना अब अतनी आचानी के बेल होना तंब नहीं है क्योंकि किसी भी अपरादी के खिलाब एक मुगदमा दर्ज उसके बाद उसके बाद उस पर वह वह जेल में होते तमाम अपडेट के लिए